कि यार किसे गर्मी हो रहे है यह तो किसी की प्राइवेट प्रॉपटी लगती है हाँ गाइस यह देखो यह किसी दुग्गर चोला के महरानी की जगा है कुछ नहीं यार यह बोड तो ऐसे दिखावे के लिए हाँ यह प्रॉपटी तो सालों से ऐसी पड़ी है है रहे किसी को पता भी नहीं चलेगा हम यह आए भी थे चलो किसी को पता भी नहीं चलेगा है वाव नाइस प्रेस या यह जील के पास ना बहुत ही खुब सुरत जगा है हम बहीं रुकें हैं जार मितेश हमारी शादी होने बाली है इसका मतलब मेरे पास सिर्फ यह महिना है मेरी आजाती का तुम्हे शादी को लेके को डाउट नहीं है ना माई बेबी मुझे तो कोई डाउट नहीं है हा तुम अपना सोच रहो ठीक है तुम इसने भी बुरे नहीं है प्रुया तुमने कुछ आवाद सुनी बितेश कि वहाँ पर कुछ है है हाँ हाँ ह मुझा अरे देखते हैं अ कहफोल तुम मुझा मुझा है कि आज अभागो! लिया! मिपिष्ट! लिया! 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 मिपिष्ट! लिया प्रज़! सर इस अजीम चीज़ में इसी क्या पास बाता है? सर, ऐसी चीज तो मैंने अपनी लाइफ में कभी नहीं देखिये ऐसा लगता है कि कोई दूसरे घर से आये है दूसरे घर से? मतलब सर, अब हमें क्रिमिनल को पकड़ने के लिए दूसरे घर पे जाना पड़ेगा? तो इसका एक ही मतलब है कि ये बहुत किम्ती चीज है, बहुत किम्ती चीज, समझे? नीबरतामबा, वो मेरा था, सी आएड़े वाले उसे उठाके ले गए, उमरेंगे सब की सब, उन्हें प्रता नहीं हो काहार टाल रहे, कानून तो आंदा है ही, अगता है, सी आएड़े भी आंदी होगी बॉस, नीबरतामबा वो अब भी सी आएड़े के पास है, इसका मतलब क्या हमारा प्लैन चोपट हो गया, जहां सी आएड़े की सोच खत्म होती है, वहां मेरी सोच शुरू होती है यह सब तेरे बाप की वज़े से हुआ है उसे की बेवकूफी की वज़े से नीबरतामबा सी आएड़े के हाथ लग गया और अब तू, तू ही उसे वापस लेकर आएगी लाएगी ना, लाएगी वहां मेरे साथ ही था, लेकिल जैसे मैंने मुड़के देखा, वहां खाया वहां चुका था तुम्हारा मतलब है, वह अजकर? वह अजकर मेरे मितेश को का गया रूमत्री है, मितेश को तुम्हारा मतलब है चलो वह अजया वह अजया वह अजया वह अजया वह अजया मैं अजया मैं अजया हम नितेश को भी बचा सकते है हमें उसे अजकर के पेच से भाहर निकालना होगा को थो कहा है तुम लोग और यहां हमारी प्रापर्टी में क्या कर रहे है तुम्हारी प्रॉपर्टी हम महाराणी ते लोत थमा है तुग धर्छॉला की महाराणी और ये हमारी प्रॉपर्टी जिसमें तुम लोग खुसाए हम हम मौफी चाते हैं लेकिन हम सब मुसीबत में है एक अजगर ने हमारे दोस्त को निकर लिया है अजगर मिल गया है और जल से जल यहां आने के लिए कर रहा है वो हमारा पाल टू अजगर है जहा रखा था उसे वहां से निकल गए वो जो कुछ भी हो फिलाल हमें हमारे दोस्त को बचाना है और वो कैसे करोगे तो अजगर को मार कर वो सकता है मितेश जिंदा हो उसे अजगर के पेच से बाहर निकालना होगा देखिए आप लोगों के साथ जो भी कुछ हुआ हमें उस अभी में उसके पेट में है और अमें जल्दी कुछ करना पड़ेगा डॉक्तर का इंफर्म कर दिया है वो आ रहा है लेकिन तब तक तो मितेश मर जाएगा चुप रहो यह सब तुम्हारी गलती है अगर तुम लोग गैर कानुन करीके से हमारी प्रापर्टी में नहीं घु मैं जा रहा हूँ अपने दोस को बचाने का और ऐसा करने से तुम में से कोई मुझे नहीं रोप सकता तुम्हें गौनी मार निये मार दो मैं जा रहा हूँ अपने दोस को बचाने का कर दोस्ते हां। प्रकानली स्थाइब जाया लिस दे आए. यह क्या चीज है? जर यह तो किसी नक्षी जैसे बिख रहे हैंशे यह नक्षा यह जए वंती यह नक्षा हमें वहां पहुच आएगा जहां यह कटोरी डंठा पहुचने के लिए तडप रहा है सर तो कटोरी को कहले एक नक्षा मिला था औसकता है इस नक्षे के साथ कोई लेना देना हूँ? तर लेकिन यह कैसे पता चलेगा? कि यह नक्षा क्रेचा के लिगा है? पहले तुम इस पता लगाना है पुर्वे कि गटोरी डमता इस नक्षे के पिछे क्यों पड़ा है? सर, यह पार्सल न्यूज चैनल की तरफ से आसे, मगर सेंडर ने लिखा है सर, पता नहीं किसने वेज़ा CID only वागो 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 क्यो वागो अँछ पी ने क्या था यहां पर पिछली बार केक लेगा था पंकज लेग सर यह मेरा हाँ से लेलो सर रहो इदर सर प्लीज प्लीज क्या लगता है हलका है सर बॉम तो ने लगता है ठीक है खुलो यसे मुदर संबल के मैं कोर्ण क्या वाकान क्या वाकान क्या वाकान क्याटरी विल्ड्राय को चला कर देखते हैं सर्थ हाँ विल्ड्राय को चला कर देखते हैं वह जानते हो ना जानते हो ना इसकी ऐसी हालत क्यों क्योंके मेरा कुछ समान तुमारे पास है मेरा नी प्रतामभा हम मैं क्या करूंगा वह भुआ वह भुआ वह भुआ वह भुआ जाट अजू वह भुआ यह वह कटोरी की गुली तब ही निशना चुकती है जब कटोरी चाहता बारा गंटे में किला रोड सामान के साथ क्या हुआ कहां है आजकर है डॉक्टर प्लीज परेशान बतों यह मैं देखता हूँ कर आजकर मर चुका है अजकर मर चुका है अजकर मितेश का क्या हुआ शायद वो भी मर चुका है अजकर मर चुका है लेकिन रानी साहिब उसे निकालने के लिए हमें अजकर का पेट काटना पड़ेगा जो करना है कीजी तैसे भी वो अजकर मर चुका है जै अगर रायम को बचाना है तो हमें कर्टोरी की सारी बातें माननी पड़ेगा सर्थ बाम एक्स्पर्ट अपने बाम को तो देखा है चया लगता है आपको कैसा बाम है वो सिर, मैं कुछ दिखाना चाहता हूँ एक बोम के फटने से यह हाल है अगर सारे बोम फट जाएंगी तो क्या हाल होगा सिर? सर, पुरा शेहर बरबाद हो जाएंगे हम ऐसा नहीं होनी देंगे पता लगा लेंगे शेहर में कहां कहां पर बॉम लगाए गए है और उनका रिमोर्ट भी ठुणना होगा सर सर सर, वो मजदूर बंदनी कुकरू उसका पता चल गया है सर, वो शेहर के बार किसी बड़ी सी कोठी में रहती है बंदनी कुकरू अब ये बंदनी कुकरू ही बताएगी इस बॉम के बारे में यहाँ एक रखो मेटेश, मेतेश प्रिया, मेटेश प्रिया, इससे क्या हो रहा है मेटेश बार तुम रो कि रही हो तुम ठीक हो प्रिया, मे ठीक हो, देखो मेटेश मुटेश तुम जिन्दा हो तो फिर यह कौन है इस आदमी के सिर पर गोली लगिया है होली लेकिन यह है कौन और हमारी प्रापटी में कैसे गुसा है बतलब यह मामला अजिगर के निगलने का नहीं है यह मर्डर केस है हमें फोरां सी इडी को बिलाना पड़ेगा हुआँँद सर्वेन यू दर्ष दर्वेन हाँ देर्स तुम नहीं टचेस्की मेरे बैक्स को हाँँद ब्रेंस किदर है तुम लगों का अचकल पता भी है कितना कॉसलियस बैक्स है वो कॉसलियस एक लाक्स का है सरेंटीनोस कंपनी का खेर, तुबने कहा नाउ चुना होगा इसका? सोरी मेडम, गलती होगी गोज नाउ, यू बलड़ीज फूल्स मिस बंदी नी कुकुरू एक्चुली इस दे बैंडीज वोज यूस? अम लग C.I.D. से हैं कुछ बात करनी आपसे सो करो ना, बठारी आपसा मेरी एपॉइंटमेंट्स है डूटीस पारलर्स में इंपॉर्टंस मीटिंग्स में जाना है मुझे हो, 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 हो अचा, अचा बात ये कुकुडू मैडम की आप कही पर काम करते थी ना पहले किसी बिल्डिंग में मजदूरी का काम इटे उठाना, पत्थर उठाना, है ना तो उसी बिल्डिंग में हमें एक बॉम मिला है बॉम, कुछ बता सकते हैं उसके बारे में सा, सा, साई, वो बहुत पुरानी बात है मेरे को नहीं बता उसके बारे में मेरे को क्यो बूच रहा उसके बारे में अभी मेरे मैं नहीं जानती जूड मत बोलो, बंदिनी नहीं, जैवंती ऐसे नहीं बोलते इनके हाथों में हतकड़ी पहना देते हैं और फिर बाराद निकालते हैं इनकी सब लोगो के साथ में बूर में लिके जलते हैं नहीं साहिब चए साल पहले नि उस बिल्दिंग में काम करती थी और उस दिन मैंने देखा वहां की मैंने उस दिन उस विल्दिंग के बिल्डर को भी बता इथ ये बात तो उसने कहा कि बंद रखो अपना मूख, फिर क्या, उसके बदले में मैंने तो कह दिया उससे, मेरे से मैरिजेस कर ले, वरना मैं सबको बता देगी ये बात, फिर उसने मेरी बात मान ली, मेरे को मैरिजेस की उसने, और यहां पर लाकर रखा, अच्छा, उन लोगों को तो तो बैजान सत्ती हो ना, जिन्होंने वो बॉम्ब रखा था, तुमने देखा है उने, साहिब ओ, एक आदमी था, निलेश नाम था उसका, निलेश, काहा ही है निलेश, और तो हॉस्पिटल में बढ़ा है सर, ओपरेशन के बाद, शायद अभी भी कोमा में है वो, निलेश शायद कोमा में है, तो चलो, चल कर देखते हैं हम महाराणी तेलोतमा है, दुगर्चोला इस्टेट की मारक है, यह हमारे इस्टेट है, और यह बोड़ी अजगर की पेट से निकली है यह को? यह यह लो कौन है? यह सारा हंगा माईनी के वज़े से हुआ है, यह हमारे इस्टेट में घुसाए थे, और हमारे पालतू अजगर को भी मारती है वो अजगर पालतू था? अब जानती है ना, जंगली जानूरों को बिना परमेशन के पालना गार कानूनी है वो बहुत छोटा सा था जब ही हाँ था, फिर यह स्टेट जए से उसका घर बन गया लेकिन इन लोगों ने उसे पीट-पीट के मार ले आप शायद भूल रहे हैं, उसने इंसान को निगला था और सर, इस आदमी की खून से हम लोगों का कोई लेना देना नहीं है ठीक है, अभी आप लोग जा सकते हैं, लेकिन जरूद पड़ी तो दुबारा बुलाएंगे अपने अपने कॉंटेक नंबर और एडरेस दे दो, जी अंकर, सर, इसके मात है की पीच पीच गोली मारी है सर, इसके पास कुछ नहीं है सर, कोई अडेंटिटी नहीं है जोड़ रखा था, इसकी बड़ी स्टेट है, आपकी कहीं से कोई भी गुच सकता है हमने उसके लिए बाड़ा बनवाय था, लेकिन वो उसे तोड़ के निकल गया और एक आदमी को निकल गया, ओपर से गोली भी लगी इस आदमी को आपके गार्स तो यहां हर समय रहते हैं, गोली चलने की अवाज किसे ने कैसे नी सुनी एक ये, मैया का मैनेजर, अगर किसी गार्ने कुछ सुना हो था तो मुझे जरूर बताता सर, हो सकता हुसे कहीं और गोली मारी गई हो, और लाश खुला के यहां फेक दिया गया हो हमें सिखाने की कोशिश मत करो और तुम लोग इनी आसानी से चुटकारा नहीं पा सकते, समझे एक आदमी को गोली मारी गई है किसने किया यह सब ओफिसर, हमारा यकिन कीजिए हम में से किसी को भी इसके बारे में कुछ नहीं बता इक्मी बड़ी स्टेट हैं, सेकडो एकवज में फैली हुई है हर बात पे नजर रखपाना पॉसिबल नहीं है और हम तो यहां रहते दूने विदेश में रहते हैं एक फैमिली फंक्शन के लिए यहां है वो सब तो ठीक है मारानीति लुत्मा जी लेकिन आपके सभी गार्ड्स के पास गन है और इस आदमी को बंदू की गुली लगी है सर, हम इसे सिकसे ने भी ने मारा वो हम पता लगा लेगा प्रेडी, इन सब गार्ड्स की गन लो और बॉड्डी को परंसी कलब बेजो देखो तो सही जो गोली से लगी है वो किस गार्ड की गन से चली है और इस पूरे स्टेट को छान मानना होगा सर, घंटो होगे सर, कब से डून रहे, कुछ भी नहीं मिला और यह जंगल भी खतमने का नाम नहीं ले रहा है सर सर, शायद महरानी और उसके लोग सही कह रहे यहां कुछ हुआ होगा, ऐसा लग तो नहीं रहा है कुछ तो हुआ है, यह देखो, यह अज करके रहेंगने का निशान हाँ सर, मतलब वो लड़का यहां मिला था अजगर से लड़का यहां पर मिला था, तो गूली भी आसपासी चली होगी सर, यह जूता यह तो किसी लड़की का जूता लगता है लड़की का जूता, सर, मतलब उस लड़के के साथ यहां पर एक लड़की भी थी तो वाज यहां से आरे सर, अब क्या को रहे हैं? हिलना मत, हिलना मत इस जबीन के जो वाइब्रेशन होती है उसके थरथराट से यह समझ जाता है कि उसका शिकार कहा है एकदम शान खड़े रो सर, मैं चका है मैं चका है अजगर ने जिस आदमी को निगला था उस आदमी की मौत गोड़ी लगने से लेकिन उसकी गर्दन पर मुझे एक चिपी लिए चिप? कैसी चिप है? ट्रैकिंग चिप है अभिजीत, तुम जल्द से जल्द फॉरंच से लाइबा जाओ तुम जल्द फॉरंच से लाइबा अमन को किसीने की नाप लिया है हम लोग उसे ढूंटे हुए जया तक आये हुए है अभायकुमार वो बहुत बड़े इंडस्टिलिस्ट जी हाँ वह ही और ये बॉड़ी अजगर की पेट से निकली है सर इसके मात है की पीच पीच गोली मारी ये अमन ने क्या कपड़े पहने थे वीला शर्ट और जीन्स अंकर सर अमन के पिता जी को फॉरण से क्लिब लेके आओ है सर सर अभाय ये अमन की डाट आईया अभाजी अभाजी देखिए हम चाहते हैं कि आप इस बॉड़ी को देखकर आइडेंटिफाय करें कि ये आपी का बेटा अमन है अभाजी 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 आई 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 देखिए अभाजी अभाजी अगर हमें अभाजी के खुनी तक पहुंचना आए तो हमें आपके मदद की बहुत जरूरत है क्या बता सकते हैं ये सब कैसे हुआ सहर अमन का किट्नाप हुआ था और किट्नापर्स ने मुझे धंकी दी थी कि अगर मैंने सी आईडिया किसी और को भी ये ख़बर दी तो वो मेरे बेटे को माट डालेंगे तो उन्होंने फिरोती में क्या मांगा सर उन्हें मेरा प्राइवेट प्लेन चाहिए था प्राइवेट प्लेन क्यों स्मगली के लिए उन्हें कोई कंसाइनमेंट इस शेहर में लाना था उन्हें पता था अच्छी तरह सी कि मेरा इस शेहर में कॉन्टेक्ट से, हाई प्रोफाइल कॉन्टेक्ट से, और मेरे प्लेन को कोई नहीं चेक करेगा। सर वो कंसाइनमेंट मुंबई शेहर में पहुंच गया। तो क्या किड्नापर्स ने अपनावादा तोड़ दिया, अम उनको माल डाला उनोंने। हाँ सेर, मैं उसके साथ हमेशा बॉडिगाड रखता था, ताकि उसे कोई नुक्सान में पहुचा पाए। मगर फिर भी किड्नापर्स उसे मार दिया सेर, और उसके बास से आज तक उन लोगों ने उससे बात तक नहीं किया। देखें अबेजी, जहां पर अमन को अजगर ने निगला था, वहां पर हमें ये एक लड़की का जूता मिला। क्या कोई लड़की थी अमन के साथ उस वक्त? लड़की? रीचा? हाँ सर रीचा, सर रीचा अमन के गर्डफरेंड है और उस दिन रीचा अमन के साथ ही थी अमन के शरीर पर मेरा मतलब है उसके गरदन पर हमें एक छोटे से चिप मिली, चिप सर वो चिप, मैंनी अमन के गरदन पर लगवाई थी क्यों? अमन को हमेशा धमकी भरे फोन आती थी मुझे डर था कि कहीं उसके साथ कोई हाथा नो हो जाए इसलिए वो कहां जा रहा है, क्या कर रहा है इन सब का ट्रैक रखने के लिए मैंने उचिप उसके गरदन पर लगाई थी सर जो सर अगर अमन और रिच्छा साथ में थे तो पर यह रिच्छा कहा है पोग है रिच्छा, रिच्छा जो कुछ भी हुआ है मारानी तिलोत तमाके डुगगर चुलाई स्टेट में हुआ है यह सब क्या है? यह देखकर तो कोई गधा भी बता सकता है कि यहां कुछ गढ़ड़ हुई यह सब यहां केस है? देख क्या रहे हुआ हटाओ इसे जल्दी चलो CID के आने से पहले यह सब जला दो यह क्या है? यह तो ड्रोन है हमारी पिच्चास काप्चर कर रहा है उड़ा दो इसे अभजित अभजित अरे अरे महारानी फिलो तमाजी कहां जाने के तैयारी हो रही है देखियो ऑफिसर जैसे आप सोच रहे हैं वैसा नहीं नहीं जैसे आप लोग सबुद मिता रहे थे उससे पहले हम यहां पहुंगे है? तो रिचा और अमन को यहां अंदर बांद के रखा गया था कौन अमन? कौन रिचा? हम तो इन्हें जानते तक नहीं है देखिये, हम किसी जंजट में नहीं बसना चाहते थे इसलिए सारे सबूत मिटा कर यहां से भाग रहे थे और हम यह सब क्यों करेंगे? हम तो आज सुभाई मंबाई पहुंचे है ठीक है वाह अंदर लिखा हुआ है बचाव S.A.N. क्यों संजय जी? आपका ग्या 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 यह पंकर्ष कुछ करो यार खड़े क्यों हो? हाँ हाँ सर यह सब मैंने किया था इसके बदले मुझे बहुत सारे पैसे मिलने वाले थे एक आपके सर जिसने का इस उम्जा ने लागा है किसी को कुछ भी पता ने चलेगा अगर मैंने साथ दिया तो वह मुझे पांच लाग रुपे देगा और वो सिफ रिचा और आमन को बंदी मरा के रखना है रिचा का है? रिचा और आमन भाग है और वो आदमी और उसके साथ यह उन दोने को पखनने के लिए जंगल में उनकी पीछे दोड़ पड़े सर उसादमी का नंबर चाहिए आमे जो तुमें पांच लाग रुपे देने वाला था जेवंती फोन ट्रैक करो रड़की बहार आजाओ आमें पता तुम यही कही हो अपने आप बहार आजाओ पता आजाओ नहीं पत्रोप चेल मुझे वहींवाँ परिशान कर लिया अब मर रख कवरामत हम लग CID मैंन को बचाने के बहुत कोशिश की मैंन को बचाने के बहुत कोशिश की श्यांतो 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 बताओ क्या हुआ अमन और मुझे बंदी बना कर छोपड़े में रखा था और उसके बाद हम वहां से कैसे भी बचके निकल गए सर लेकिन यह बदमाश हमारे पीछे पड़े थे और अर अर इन्ड़े अमन को गोलिवार दी उसके बाद क्या हुआ उसके बाद? उसके बाद अमन लोड़कता वा हुए जाए बूर चाहँ दूर चाहेरा और मै जल्दी सोस चठाहन से नहीं अजी और फर मैंने तेखा कोषिश किसा अर अर यह गुंदे को अर यह पीछ पढ़े होए Cornell 않을 इंग है इन उन्स。」 इस ने मुझे बहाँ से भागना पड़ा कर दो बहु कर माल दिखाओ जिसा तुम चाहते दे प्रवीन सारे के सारे आटोमेडिक अतियार मशीन गरेनेट स्नाइपर लाइफल सारे के सारे फ्रांस से इंपोर्ट करके मंगाए क्या बात है दिल खुश हो गया एक बात तो कहनी पड़ेगी मुझे तो ये यकीनी नहीं हो रहा है कि इतनी सक्ट चेकिंग के अंदर ये हतियार तुम हिंदुस्तान में ले आए बहुत खुब राजीव ये तो हमारा काम है ये तो बंदूख देख रहो ना इसकी गोली पर स्पेशल डायमन कोडिंग आगिया है जो सक्ते सक्त कबच को भी चीर सकती है डन डेल पप्की वहले पैसा हाँ येलो जितने में तेहुआ अदब पूरा है अमर्जाथ काम कर गर बहुत चाला मुझे भी बाल रखो मैं कैली गोल्ट मैं कैली गोल्ट राजीव अमन का बॉड़ीकाट अमर्जाथ फितना साथ अजार रुपे, वो भी महिने के, आज की जबाने में क्या होता है साथ इतने पैसों का, कुछ नहीं, करोड़ पती था वो, और इतने साल, इवान दरी से नोकरी करकर कुछ नहीं मिला साथ, लोग गया उसका बेटा, हमेशा के लिए, अब कम भी नहीं आएगा वो अब है तुम्हारा मालिक था, तुमने उसे दोखा दिया, इसके बच्चे की जान बचाने के लिए तुम्हें पैसे मिलते थे, अब तुमने उसके बेटे की रखवाली नहीं की, जान से मार डाला तुमने उसे, कभी सोचा था अब तुम्हारी रखवाली कौन करेगा आसी का फंदा यह गया मेरे स्वागत के लिए सिर्फ एतने लोग कोई फोर्स नहीं कोई स्नाइपर में कितनी बेबस है एक सी आईजी मैं या तुम सब के सामने बिलकुन नहता खड़ा हूं और तुम लोग मेरा कुछ भी नहीं बिगाड सकते राइमा का है बड़ी जल्दी में वे एसी भी वहले मेरा सामान नहीं नहीं सिर्फ एसी भी अन्हुम अन्हाँ यहीं जलुम अन्हाँ शाल सब कुछ बिल्कुल वैसा ही है, जैसा तुम चाहते थे राइमा सबर कफल मीठा होता है, सीपी सबर्म एक वाल, सीपी है एक तुम ऴीचे को तुम पहा फ्मखार में भी अज़ा थे लगाना बच्चों की केल हैं इसे भी है अब तुम्हारी उम्रे नहीं रहे के नहीं के पर्टोरी राइमा वहाँ राइमा तुम तु जानते वेसी भी एविल्यूशन पहले इंसान एक जानवर था फिर दीरे दीरे वो खड़ा वो उसे अख लाई और फिर उसे अविश्कार किया पहिये का चक्का टायर और आज आज उस टायर के विज़ा से दुनिया कहा के कहा पुँचके है ना? सर यह कटोरी मेरे निशाने पे निशाना लगाँ किया सर नहीं अभी नहीं यह आसमास टायर का है ठुंडो सर राइमा राइमा संबल के सर इसकी आलद तो बहुत कराब है एंब्यूलिस बलाते हूं सर यह कटोरी तो वाके ही हमसे दो कदम आगे निकला हाँ मगर कब तक और कहा तक आगे निकलेगा पता तो हम लगाएं लेंगे अगर जीत तो हमारी ही होगी झाल